मिलियन क्रॉस हो चुके हैं, किस तरह का रिस्पांस आ रहा है आपको सबसे पहले?
बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है और अ, अगर आपको अच्छा लगा, आपसे जैसे मुलाकात हुई, आपने बताया, बहुत सारे मैसेजेस आए, lot of people call told us कि बड़ा अच्छा लग रहा है, तो बहुत अच्छा लग रहा है।
जी।
वी आर सेलिब्रेटिंग और आज हमारी फर्स्ट डे प्रमोशन शुरू हुई है, सो वी आर वेरी हैप्पी। गाना भी रिलीज़ हुआ है, वो भी पहला गाना भी और आलड़ा दे भी बहुत बहुत लोगों को पसंद आ रहा है।
जी। गाना भी कमाल का है।
सो टीम बहुत एक्साइटेड है, सबको गोडे गोडे चा चढ़ा हुआ है, so we very happy, very excited.
जी। Ma'am आपने भी कहीं ना कहीं अपने सोशल मीडिया पे पोस्ट किया होगा ट्रेलर को, तो किस तरह का सोशल मीडिया की तरफ से और आपके फैमिली और फ्रेंड की तरफ से रिस्पांस देखने को मिल रहा है?
आई थिंक हर जगह से रिस्पॉन्स बहुत अच्छा आ रहा है। Social media nowadays connect every religion, every language, so doesn't matter अगर किसी को पंजाबी नहीं भी समझ आ रही, बट uh, जिनको सबटाइटल्स uh, समझ आ रहे हैं, so everybody is just loving it because this a family film.
ji.
And nowadays कहीं ना कहीं हम फैमिली फिल्म्स मिस करते हैं because even being after watching O T T और थिएटर्स में भी we want to go with family but somehow we can not go.
hmm. ji.
So this is the film जिसमें आप सारी फैमिली साथ में लेके जा सकते हैं and you can all together enjoy.
जी। अ, सबसे पहले मैं टाइटल की बात करूँ तो गोड्डे गोड्डे चा, इसका मतलब क्या होता है, आप बताना चाहोगे? इसका मीनिंग?
गोडे को देखो, गोडे होता है घुटने, नीज, ठीक है, और मतलब अ, चा मीन्स एक्साइटेड, चा मीन्स चाय नहीं, वो भी होता है, बट चा मीन्स एक्साइटमेंट।
घुटने। नहीं, जी। एक्साइटेड। अच्छा। जी जी।
तो मतलब इंसान कहना चाह रहा है कि मतलब धरती से एक्साइटमेंट यहाँ तक आ गया, लाइक टू मच है, है ना, तो लाइक बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट उसको बोलते हैं गोडे गोडे चा।
एक्साइटेड। जी। जी जी। जी। और साथ ही मैं आपसे जानना चाहूँगा आपका किरदार किस तरह का है मूवी के अंदर?
Uh, मेरा बहुत डिफरेंट किरदार है। I am the younger child of the house, तो जिसने बस तंग किया है रानी को, she is playing Rani, I am playing Nikko.
जी। कौन?
तो she is very different that what I am in real life. तो मेरा किरदार uh, मैंने खुद भी एक्सपेक्ट नहीं किया था that I will play it like that, but मेरा पर्सनल फेवरेट आज तक का अगर कोई किरदार है तो गोडे गोडे चा में निक्को का।
जी।
So it's very different.
जी। और साथ ही मैम आपका भी किरदार जानना चाहेंगे, किस तरह का किरदार है? बहुत इंटरेस्टिंग है, मैं ट्रेलर देखा, बहुत मज़ा आया।
Thank you. मेरे किरदार का नाम है रानी।
जी।
घर में बड़ी बेटी है, पढ़ना चाहती है, कुछ लाइफ में करना चाहती है, लेकिन फैमिली उसकी शादी कर देती है।
बढ़िया। जी।
तो अब you know वो उसके दिमाग में ये आइडिया आता है कि यार हमारे तो सोसाइटी में, गांव में, जिस गांव से वो आती है, जिस गांव में उसकी शादी हुई है, कि तो लड़कियां, औरतें शादी में मतलब बारात में नहीं जाती हैं, तो उसको लगता है कि यार जाना चाहिए और अगर मैं सबको ले गई तो कितना अच्छा होगा।
हम्म।
बट You know रानी एक ऐसी लड़की है जो कि she is a good daughter, good sister, good daughter in law, good wife.
हाँ।
तो मतलब किस तरह से, लेकिन फिर भी वो सबको इकट्ठा करके प्लानिंग करती है और फिर सब एकजुट होकर बारात में जाने का पूरा सोचते हैं।
हम्म।
एंड that journey, तो बड़ा ही मज़ा आया। मेरे लिए थोड़ा डिफरेंट था, मैंने ऐसे पीरियड फिल्म्स की है बट रानी की जो क्वालिटीज़ हैं आ, उस तरह का कुछ मैंने पहले नहीं किया था।
जी।
सो so, मुझे अच्छा लग रहा है जान के कि आपको अच्छा लगा।
काफ़ी काफ़ी एंजॉय किया आप।
या यस यस आई एंजॉयड, बहुत मज़ा आया। और सबसे ज़्यादा मज़ा आया गाना जो अल्लड़ा दे है, तो दो दिन तो ऐसा फील हो रहा था कि सेट पे पार्टी चल रही है और हमें बस बोल दिया कि यार आप सब भूल जाइए, सब भूल जाओ <laughs> और डांस करो, बस खुशियाँ मनाओ।
कर जी।
एंड बस वही किया। और जितने भी लड़के, all the men on set were like women are you know having such a good time और इतनी एनर्जी के साथ।
ji.
और फिर उसके बाद उनका गाना शूट था, तो I think we gave them a lot of inspiration and energy.
Energy and yeah.
फिर उन्होंने अपने गाने में भी काफ़ी एनर्जी के साथ किया है।
जी। और साथ ही आप क्या बताना चाहोगे, स्टोरी किस तरह की स्टोरी है?
Um, स्टोरी पुराने टाइम की स्टोरी है जब लेडीज़ को घर की फीमेल uh, नहीं जाती थी शादी के लिए, बारात में नहीं लेके जाते थे, उनको घर छोड़ जाते थे uh, कि you do whatever you want to do, but जाएंगे सिर्फ मेल मेंबर्स।
हम्म।
सो उस टाइम को पोर्ट्रे किया है, आज के टाइम में वो दिखाया गया है, जबकि अब ऐसा नहीं होता।
जी।
It's very rare in some part if you see this. So उसको in a very good manner, comedy genre, emotional binded story, so उस चीज़ को पोर्ट्रे किया गया कि that was also one of the part of our society कि हमें शादी में भी जाने का हक लेना पड़ा था, मिला नहीं था।
जी जी जी।
So that is the story all about.
अ, आज के भी ज़माने में बहुत जगह होता है, अभी भी लड़कियां नहीं जाती गांव,
जी.
हाँ, गांव में अभी भी शायद ऐसे कुछ गांव है वाकई में।
बहुत जगह। हाँ है, मेरे यहाँ पे खुद यूपी में।
अच्छा,
हाँ अभी भी है।
Even I think Rajasthan also some parts are there,
okay okay, हाँ हाँ, मैं वही कही थी कि ऐसा
हम्म।
very rare.
नहीं कि पंजाब में ही आज से दस साल, बीस साल पहले, पच्चीस साल पहले तो मुझे लगता है ऑलमोस्ट हर गांव में ही ऐसा होता था कि औरतें नहीं जाती थी।
जी। होता पहले
हाँ, पर आप बता रहे हैं तो वाकई है ना।
नहीं, अभी भी है।
हाँ हाँ जी जी।
जी। और साथ ही मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि आप, अ, कोई भी काम करने जाते हैं बहुत सोच समझ के करते हैं, आपने कितना सोचा इस स्क्रिप्ट को हाँ करने में और क्या कुछ देखते हो आप स्क्रिप्ट में?
मुझे जब पहली बार जो हमारे राइटर है फिल्म के जगदीप, उन्होंने मुझे एक बस आइडिया के तौर पे थोड़ा सा बताया कि you know एक ऐसी मेरे पास स्क्रिप्ट है कि जिसमें वो औरतें पहली बार जाती हैं।
जी।
आप सच मा-, मतलब पता नहीं यकीन मानेंगे या नहीं, मैंने पूरा नरेशन भी नहीं लिया था, just on the basis of that idea मैंने बोला कि हाँ मुझे ये स्क्रिप्ट करनी है।
जी।
तो मेरे पास बहुत कारण थे इस स्क्रिप्ट को ना, अ, हाँ बोलने के, क्योंकि एक तो हमने जो पहले फिल्म की है साथ में गुड्डियाँ पटोले, वी वर ऑल, मतलब वो फिल्म सबको बहुत पसंद आई और पूरी टीम भी सेम थी, तो मुझे मेरे पास बहुत सारे कारण थे हाँ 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 बोलने के।
जी।
तो आ, मैंने तो वाकई में मैंने वक्त ही नहीं लिया सोचने का, उसी समय मैंने बोला बाकी नरेशन बाद में देना, I am doing this film.
जी। जी। अ, मैम आपको जब ऑफ़र आया इसका तो आपका क्या रिएक्शन था?
Um, uh, मेरा कैरेक्टर वाज डिफरेंट, जो मैंने आज तक पोर्ट्रे किया, this girl herself is very different. तो मुझे ये खुशी थी that I will get a chance to play a different role on screen.
Ji.
So मैंने उस एक्साइटमेंट में इसको हाँ किया है कि कुछ चैलेंजिंग करने को मिलेगा।
जी।
So that's how I was happy.
अ, साथ ही आप क्लासिक डांसर भी बहुत प्यारी डांसर हो, मुझे पता चला, और आपका सॉन्ग भी आया, आप काफ़ी डांस भी किए, क्या कुछ कहना चाहोगे, किस तरह का एक्सपीरियंस रहा मूवी को लेके और सॉन्ग को लेके?
जी। Um, it's all in all a journey जो हर दिन डिफरेंट होती है।
जी।
So classical dance is something that is in my core, in my blood. वो मैं छोटे होते से कर रही हूँ। I portrayed that at national levels also.
जी।
रही बात एक्टिंग की, सो दो ये दोनों पिलर बहुत डिफरेंट है, but yes of course the dance that we have done in our song अल्लड़ा दे रब याद नी has no form, just joy, just pleasure.
जी।
And I think कोई भी फॉर्म ऑफ डांस और एक्टिंग तभी मायने रखती है जब आप उसे हंड्रेड परसेंट खुशी से करते हो। सो, वो सौ परसेंट की खुशी है मेरे लिए, चाहे फिल्म हो, चाहे गाने हो, चाहे डांस हो। That's how I see that.
A, reel बनने वाली है सॉन्ग के ऊपर?
हाँ बना ली। आप कहाँ थे?
नहीं, मैं, मैं तो बाहर था।
हम ओ हम सबने मिलके बनाई एक्चुअली, काफ़ी डांस भी किया।
जी।
हाँ तो एक रील तो होपफुली इतने सारे कैमरास ऑन थे कि I hope कि हमें मिल गई। अब किसके फ़ोन में क्या है पता नहीं, बट हमने बना तो ली। अभी आजकल देखो रील का ज़माना है।
हाँ, बहुत ट्रेंड चल रहा है।
हाँ डायरेक्टर प्रोड्यूसर बहुत बोलते हैं रील बनाओ रील बनाओ, आज आते ही सबसे पहले यही रिक्वायरमेंट दी, सो बना तो लिए, अब देखते हैं डालेंगे यार कल।
जी जी, आपकी फिल्म कब आ रही है और लोग ढेर सारा प्यार देने वाले हैं, क्या कुछ कहना चाहोगे फैंस के बारे में?
आ, पहले तो छब्बीस मई को आ रही है, सब लोग आ, याद रखें और फैंस को बस यही कहना चाहेंगे कि यार प्लीज़ सिनेमा में जाके देखिए और छब्बीस मई को पहुंच जाइए, फ्रेंड्स फैमिली जिसके साथ भी आप जाना चाहें। So do not forget twenty six May Godday Godday Chaa.
हाँ मैम, आप क्या कुछ कहना चाहोगे?
मैं तो बस डिस्क्लेमर देना चाहूँगी कि ओ टी टी पे आने वाली नहीं है फिल्म, तो आप पहले ही थिएटर्स में जाके देखें।
हम्म।
And the best part is कि पूरी फैमिली के साथ जाके देखें, because that's a total family fun time film and सभी बहुत एंजॉय करेंगे।
Thank you ma'am, thank you so much.
Thank you.